अनंत उपकारी पूज्यपाद आचार्य भगवान लक्ष्मी सुरीश्वरजी महाराज रचित अष्टानिका प्रवचन में बर्बादी राज के पांच कर्तव्य की बात, हमारी प्रवर्तन, क्षमापना, साधर्मिक भक्ति, अट्ठम का तप और चैत्य परिपाटी, पांच कर्तव्य का पालन आठ दिन में करना है। आज बारह महीने में संघ के साथ, परिवार के साथ, और वो भी न हो सके तो इंडिविजुअल भी ग्यारह कर्तव्य जो करना है, आज इनकी बात आपके सामने रखना चाहता हूं। वो बात में मैं आगे चले इनके पहले एक फाउंडेशन बना देना चाहता हूं। अध्यात्म जगत में तीन क्षेत्र ऐसा है जहां हमारी बुद्धि जितनी कम करे काम करेगी उतना रिजल्ट ज्यादा आएगा। आपके संसार में बुद्धि जितना ज्यादा काम कर दी उतना रिजल्ट ज्यादा आता है। बिजनेस है, आप बाहर जाते हो बिना बुद्धि का आपका काम नहीं है, मार खा सकते हो। बहिर् जगत का एक काम है जहां बुद्धि का प्रयोग ज्यादा होता है, सफलता मिलती है। ये जगत या तीन क्षेत्र ऐसा है कि जहां बुद्धि का प्रयोग नहीं के बराबर, या तो नहीं करो बिल्कुल, हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट मिल सकता है। और वो तीन बात मैं आज आपको करना चाहता हूं। नंबर एक प्रीति, नंबर दो भक्ति और नंबर तीन श्रद्धा। परमात्मा पर यदि मैं प्रेम करना चाहता हूं, परमात्मा की यदि मैं भक्ति करना चाहता हूं और ये परमात्मा के वचन पे मैं श्रद्धा रखना चाहता हूं, यहां बुद्धि जितनी कम जितनी कम जितनी कम इतना रिजल्ट ज्यादा। कभी कभी मुझे और आपको लगता है कि धर्म के क्षेत्र में प्रवेश करने के बाद भी जो रिजल्ट मिलना चाहिए वो रिजल्ट क्यों नहीं मिलता। मेरी और आपकी बुद्धि डिस्टर्ब करती है। परमात्मा की भक्ति तो करूंगा मगर ये पत्थर की मूर्ति में क्या मिला, ये बुद्धि आई, आप रिजल्ट से दूर हो गए। आप देखना हर जगह आपकी बुद्धि बीच में डिस्टर्ब करती है। और ये बुद्धि आपको एक मालूम होगा, ये बहनों को पूछो, दूध में जाबन डालने के बाद एक अलमारी पे वो रख देती तपेली। सुबह उठ करके बेटा पूछता है कि मम्मी दही कहाँ है। रात भर तक मम्मी ने कभी दही देखा भी नहीं, वो बोलेगी कि दही वहां है, देखा भी नहीं। क्या लेकर के वो मम्मी बोलती होगी, मगर एक श्रद्धा, दूध में जामन डालने के बाद यदि रख दिया है, दही होने में कोई फर्क आता ही नहीं। और एक बात मैं आपको पूछना चाहता हूं, दूध में जामन डालने के बाद बार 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 अंगुली तुम हिला दो हिला दो, कभी नहीं होगा कभी नहीं होगा कभी नहीं होगा, कब होगा कब होगा। जामन डालने के बाद भी दूध में से दही नहीं होगा यदि तुम्हारी अंगुली बीच में घूमती रही थी तो।
श्रद्धा वो वो जामन है, मेरा जीवन वो दूध है, श्रद्धा वो जामन है, और ये बुद्धि हमारी अंगुली है, बीच में जितनी डिस्टर्ब करती रहेगी उतना दही बनने में देर लगेगी। बराबर है? साथ बोलो, मैं आपको पूछना चाहता हूँ, यहाँ बैठने वाले को पूछना चाहता हूँ, गंभीरता से जवाब देना। आप मेरे प्रवचन में आते हो, लॉजिकली आपके दिमाग में बैठता है इसलिए आते हो कि श्रद्धा से आते हो? गंभीरता से बोलना, जल्दबाजी मत करना। जब से मैंने प्रवेश किया तब तक प्रवचन में जो परमात्मा के पदार्थ कई बात में लॉजिकली प्रूव कर देता हूं। मेरा प्रवचन यदि आपको जमता है, प्रेम से जमता है, भक्ति से जमता है, श्रद्धा से जमता है या लॉजिक से जमता है? नहीं बोलो ज्यादा क्या शायद बोलो। पहले दिन से मैंने श्रद्धा से बता दिया होता, ये करो ये करो ये करो, भगवान ने ना बोला है। कितने लोग आते प्रवचन में? नहीं, आपको पूछना चाहता हूं, फिर मैं आगे चलना चाहता हूं। अग्यारह कर्तव्य बुद्धि का नहीं है, हृदय का कर्तव्य है। और इनके पहले मैं आपको पूछना चाहता हूं, आपको ये प्रभु के वचन जमते वो बुद्धि को फिट होता है इसलिए या प्रभु के वचन है इसलिए? रिपीट, मैं जो भी बोलता हूं आपकी बुद्धि में सेट होता है इसलिए मेरी बात मानते हो या परमात्मा के वचन इसलिए मानते हो? सच बोलो राजे राजे भाई, क्या बहुत बहुत गंभीर प्रश्न मैं आपको पूछ रहा हूं। आपकी बुद्धि में मैं जो भी बोलता हूं वो फिट होता है लॉजिकली इसलिए मेरी बात मानते हो या परमात्मा ने कहा इसलिए मानते हो? ना, ओके। और अभी एक बात बताओ, कभी कभी इस प्रवचन में वो बात करूंगा जो आपकी बुद्धि में नहीं बैठा तो क्या करेंगे आप? आप बाहर जाकर के बोलेंगे gurudev ने बता दिया मगर हमारी बुद्धि में बैठता नहीं है, यही बात आएगी ना। और यहां श्रद्धा नहीं है, यहां बुद्धि है। माने एक बात मैं कहना चाहता हूं, आप अभी भी प्रवचन में आ रहे हो वो श्रद्धा के तौर पे नहीं, आपकी बुद्धि के तौर पे। और जिस दिन बुद्धि में मेरी बात नहीं बैठेगी उस दिन मैं भी पॉसिबल तुम प्रवचन ड्रॉप कर सकते हो। आपका अध्यात्म में प्रवेश अभी तक नहीं हुआ जो मेरी बात यदि आपको लॉजिकली जमती है तो। फिर से रिपीट करना चाहता हूं, भ्रम में मत रहना। आप ये मत माना कि महाराज साहब आपके प्रवचन के कायल बन गए और प्रवचन बहुत जमता है, बहुत हमारे मन में फिट हो गया। नहीं, जिस दिन आपकी बुद्धि को मेरा प्रवचन नहीं बैठेगा उस दिन तुम बोलेंगे महाराज साहब की बात नहीं बैठती है। और धीरे धीरे एक दो तीन चार पांच प्रवचन और बुद्धि को छोड़कर श्रद्धा से करूंगा, मैं भी पॉसिबल तुम्हारा प्रवचन में आना बंद हो जाए। इसलिए मैं कहना चाहता हूं, तुम भगवान पर प्यार नहीं करते हो, तुम्हारी बुद्धि पे प्यार करते हो। Am I right?
नहीं मुझे बताओ। नहीं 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 नहीं, भी आता ही नहीं, एक ही आता है, या तो भगवान पर है या तो नहीं है, भी नहीं आता है। नहीं नहीं नहीं, आप बोलो ही नहीं। आप ये बोलते कि प्रॉफिट पे भी प्यार है, लॉस पे भी प्यार है। एक बात क्लियर करो कि gurudev आपके प्रवचन से हमें जो बात बैठती है वह लॉजिकली नहीं भी हो फिर भी हमें बैठती है, क्योंकि आप बोलते हो और आप परमात्मा महावीर देव की बात बोलते हो। आज बात मैं इसलिए कहना चाहता हूं कि तुम खोखले हो। अध्यात्म के जगत में प्रवेश करने के बाद एक लिमिट आ जाएगी जहां बुद्धि आपकी काम नहीं करेगी, मेरी भी काम नहीं करेगी, और वहां श्रद्धा से काम करना पड़ेगा। बुद्धिना क्षेत्र केरा सीमाड़ा जहां अटकी गया, बुद्धिना क्षेत्र केरा सीमाड़ा जहां अटकी गया, ते पछीना प्रदेशों ने श्रद्धा संतो कही गया। जहां बुद्धि का एंडिंग पॉइंट वही श्रद्धा का स्टार्टिंग पॉइंट। आप मानते हो? आपकी बुद्धि जहां भी काम करना बंद कर दे वहां से श्रद्धा शुरू हो जाती है। आप मुझे पूछो माना साहब साधु बनने की जरूरत क्या नहीं, संसार में रह करके धर्म नहीं कर सकते? आप आप नहीं बोलते, सच बोलो, संसार में धर्म नहीं कर सकते, तुम नहीं करते हो। मंदिर बना सकते हो, पूजा करते हो, सामायिक प्रतिक्रमण पौषध अट्ठाई मास कमन तेला बेला सब कुछ करते हो, फिर साधु बनने की जरूरत क्या है? बात मैं इसलिए कहना चाहता हूं, धर्म में प्रवेश हमारा हो चुका है, वो जल्दबाजी मत करना। चलो आगे क्या बोलो, अभी फिर से बताओ। दो महीने के प्रवचन के बाद अभी भी आपको बुद्धि पे भरोसा है कि श्रद्धा पे भरोसा है? नहीं बोलना पड़ेगा। क्या हुआ? क्या सच बोलो, कसौटी करूं क्या प्रशांत भाई? क्या नहीं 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 नहीं, सच बताऊं, अभी बहुत दूर है हम। ऋषभ जिनेश्वर प्रीतम मारो हरन चाउरे कंत। आनंद जी महाराज प्रथम नंबर में स्तवन में भगवान के एक शब्द लिखा है, भगवान अभी मेरा प्रीतम तू है और तुझे छोड़ करके मेरी कहीं भी नजर नहीं जाती है। ये यहां से धर्म की शुरुआत, धर्म की शुरुआत सिर्फ प्रेम से, आगे जाकर के भक्ति और आगे जाकर के तुम्हारी श्रद्धा, और ये तीनों क्षेत्र में बुद्धि की जरूरत नहीं है। प्रेम करने में बुद्धि डिस्टर्ब करेगी, भक्ति करने में बुद्धि डिस्टर्ब करेगी, और श्रद्धा तो हंड्रेड परसेंट बुद्धि की नाम बोल देती है, और वही तो तुम्हारे जीवन का फाउंडेशन है।
આ મંથનથી અમૃત મળે. ક્યાં ક્યાં મંથન કર્યું હોય તો મળે, પાણીમાં કર્યું હોય તો ન મળે. અને અમૃત જોયું છે. અને મંથન તું કરીશ, તારી બુદ્ધિ કેટલી કે મંથન કરીશ પાછું. हरिभद्र सीमा का बच्चा ने के सूक्ष्म बुद्धिया धर्म ग्राह्य। हरिभद्र सीमा ने भी ये कहा कि तुम्हारी बुद्धि जब मैच्योर हो जाए तो सूक्ष्म बुद्धि के धर्म को पकड़ो, मगर शुरुआत कहां से? शुरुआत बुद्धि से नहीं, शुरुआत प्रेम से, भक्ति से या तो हृदय से। चलो आगे। अभी तक मेरे पर प्रेम नहीं तुम्हारा, दो महीने के बाद भी मेरे पर प्रेम नहीं प्र... क्या है? हंड्रेड परसेंट डाउट। क्या हंड्रेड परसेंट डाउट है? क्या है? और अभी तक नहीं, अभी तक आपने मेरे पे प्रेम है वो कोई दिखाई नहीं पड़ा। आप जिस दिन बोलो कि gurudev ऋषभ जिनेश प्रीतम मारो, ये बोलना आसान है। और न चाहू रे कंत, और न चाहू माने भगवान तेरे पर मेरा जो प्यार है ऐसा प्यार दुनिया में किसी पर नहीं। बस ये सर, ये कंडीशन प्रेम की। एक बात बताऊं आपको, पत्नी पर प्यारे विरोध नहीं, बेटे पर प्यारे विरोध नहीं, पैसे पर प्यारे विरोध नहीं, गाड़ी बंगले मोटर पे प्यारे कोई विरोध नहीं। संसार है तुम्हारा, हर चीज पर तुम्हारा प्यार होगा। मगर एक बात बताओ, भगवान पर जितना प्यार है उतना प्यार किसी पर नहीं है। ये बोलो प्रेम तुम्हारा पक्का। समझ गए? बोलो आप बोलो गाड़ी, पत्नी, पुत्र, परिवार, प्रतिष्ठा सब कुछ gurudev पसंद है, मगर भगवान जितने प्यारे लगते उतना कोई प्यारा नहीं लगता है। ये बोलो, ये प्रेम की शुरुआत। मैं क्या बोलता हूं, पत्नी पर प्यार, परिवार पर प्यार, प्रतिष्ठा पर प्यार, पैसे पर प्यार, मगर परमात्मा पर जो प्यार है ऐसा प्यार किसी पर नहीं। ये बोलो, वहां से धर्म की शुरुआत हो गई। बोलो दीपक भाई अभी पक्का हो गया? आप बोलते कि अभी डाउट क्यों है, इसलिए डाउट है। आप बोलो नहीं, आप बोलो कि gurudev सबसे ज्यादा प्यार आप पर, सबसे, बाकी सभी पे प्यार है, मगर आपका भी जो प्यार है ऐसा प्यार दुनिया में मैंने किसी पे नहीं किया और अभी करने वाला नहीं, इतना बोलो और अभी आपका प्रवेश पक्का।
हो गया रिजल्ट। अजी एक ही नहीं, पेपर का पहला प्रश्न ही आया है। नहीं, मैं जो बोलता हूं ऐसा प्रेम बताओ, क्या हुआ? हाँ कि ना बोलो यार, क्या बता, नहीं मालूम पड़ जाता है। चलो आगे, क्या है? ओके ओके, पहले से ज्यादा फर्क है, मैं तो कोई ना नहीं बोलता, मगर अभी तक प्रेम नहीं, शुरुआत हो चुकी है, अभी बिगिनिंग है, मगर अभी तक प्रेम नहीं। मैं बताऊं, छोटा बेटा वो एक लिखने की शुरुआत कर चुका है, मगर एक लिख नहीं पाया अभी तक। आप लाइन कर रहे हो, इसमें कोई मुझे शंका नहीं है, मैं लाइन हो रही है, अभी एक नहीं हुआ, एक हुआ तब मानूंगा कि पक्का हो गया। gurudev आप जैसे प्यारे लगते हो, दुनिया में कोई ऐसा प्यारा नहीं लगता है, बस मां आपका एक पक्का, बस इतना बोलो, हो गया इंसान सब। चलो आगे, बोलना है किसी को नहीं, नो कमेंट।
एक एक चीज तो है, हम इतना तो मानते ही हैं, एक चीज तो हम मानते ही हैं कि भगवान का दिया हुआ ही सब है, तेरा दिया हुआ है सब।
क्या है? एक बात भगवान का दिया हुआ है तो फिर भगवान के पास ही रखो। नहीं आप मानते हो फिर ये ये मानना नहीं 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 नहीं, ये खोखली बात, एक कसौटी आएगी, मैं वही बताना चाहता हूं। एक बात बताऊं, मिठाई का नाम तुम कोई भी लो, रसगुल्ले, गुलाब जामुन, बर्फी कोई भी लो, शक्कर हंड्रेड परसेंट होनी चाहिए। धर्म कोई भी करो, प्रीति, श्रद्धा और भक्ति हंड्रेड परसेंट होनी चाहिए, नाम लो या ना लो। आम्बेल करो, एकादशा करो, परमात्मा के मंदिर में जाओ, दर्शन करो, चौसठ प्रकार की पौषध करो, खुद भी करो, मगर प्रीति, भक्ति और श्रद्धा gurudev हंड्रेड परसेंट है, तब मेरी सामायिक में करता हूं। आगे चलना चाहता हूं, फिर से रिपीट करना चाहता हूं, आज मैं भी सफल बन चुका हूं थोड़ा ज्यादा। प्रीति, भक्ति और श्रद्धा के क्षेत्र में बुद्धि को मैंने एक और रख दिए, और एक बार पॉसिबल है, पॉसिबल है, मैं बुद्धि मुक्त होने की बात नहीं करता, एक और रखो। जैसे प्रवचन में आए, आप जूता और चप्पल पहन के आए, कोई विरोध नहीं, मगर प्रवचन में जूता चप्पल लेकर के नहीं आए हो, आपने बाहर रख दिए और यहाँ प्रवचन में बैठे हो, जैसे ही बाहर निकलेंगे जूता चप्पल पहन के निकलेंगे, कोई विरोध नहीं। आप बोलो महाराज साहब धर्म के क्षेत्र में प्रवेश करता हूं तब मैं बुद्धि को एक और रख करके अंदर आता हूं, और जैसे ही बाहर निकलूंगा महाराज साहब बुद्धि को लेकर चलूंगा, कोई विरोध नहीं। समझ गए मैं क्या कहना चाहता हूं? बूट चप्पल बाहर रखो, अंदर मत लाओ। धर्म के क्षेत्र में प्रवेश करो तो बुद्धि को बाहर रखो, और जैसे ही क्षेत्र में से बाहर निकलो बुद्धि को स्वीकार कर लो।
चलो आगे। जयेंद्र भाई बैठा नहीं, अभी नहीं बैठा, नहीं बैठने वाला भी नहीं। क्या हुआ? नहीं, मुझे यहां बैठने वाले को कहना चाहता हूं, आप आप मेरे प्रवचन से तुम बोलो महाराज साहब परिवर्तन वो ठीक है, वो मामूली बात है, वो महत्वपूर्ण बात नहीं। महत्वपूर्ण बात है gurudev आप पर जितना प्यार, हमारा प्यार gurudev पर इतना ही था और आज भी है। सारा संसार मेरे खिलाफ खड़ा हो गया था कि दीक्षा नहीं लेने दूंगा, मैं बोला लेकर ही रहूंगा, क्योंकि gurudev का प्यार मुझे खींच रहा था। समाज विरोध में था, परिवार भी ना बोलता था। अठारह साल जिस घर में रहा वो घर को छोड़ने की ताकत आई gurudev के प्यार के हिसाब से। चाहे दुनिया ऊपर से नीचे हो जाए मगर gurudev को मैं छोड़ नहीं सकता और gurudev के चरण में आ गया। ये प्यार था, सबसे ज्यादा प्यार। और दीक्षा लेने के बाद भी बुद्धि का प्रयोग जितना कम किया उतना मैं रिजल्ट ज्यादा पाया है। और यहां भी जिसने बुद्धि का प्रयोग ज्यादा किया दीक्षा लेकर ही वो भी गया काम से। आपको बैठता है क्या? आगे चलना चाहता हूं मगर ये पहले कंसेप्ट क्लियर करना चाहता हूं। तुम कभी लगता है कि महाराज साहब मंदिर में तो हम भी जाते, आप भी जाते हो, पूजा हम भी करते और कई लोग करते, मगर हमारी पूजा जितनी नहीं जमती उतनी उन, उनकी कैसे जम गई? एक कारण था, उसने बुद्धि को नंबर दो पे रख दिया था। आप हर जगह बुद्धि लगा के बैठते हो, दान करने से क्या होगा, तप करने से क्या होगा, मंदिर में जाने से क्या होगा, बोली बोलने से क्या होगा, हर जगह तुम्हारी बुद्धि आती है और तुम लाभ से वंचित रह जाते हो। ब्लाइंड खेलने की तुम्हारी तैयारी हो, ब्लाइंड। हर पत्ते तुमने छोड़ दिए भगवान के चरण में, फिर देखो क्या कमाल हो जाती है। चलो आगे। दीपक भाई क्या लगता है ये खोपड़ी काम करती है? हाँ, आहिस्ता आहिस्ता सांप निकला फिर आहिस्ता आहिस्ता निकलेंगे कि भागेंगे? क्या है? हाँ ठीक है। पुस्तक बुद्धि से पहले प्रेम से, तुझे मालूम नहीं मैं पुस्तक लिखता हूं तब एक बार आना मेरे पास। आज तुमने बात बता दो, दो ही मिनट में बात बताऊं। मैंने एक किताब लिखी थी, मेरा प्रेस वाला किताब लेने के लिए मैटर दादर में ज्ञान मंदिर में, और मैंने मैटर दे दिया। और मैटर देने के बाद उसने बोला महाराज साहब इस किताब का नाम क्या रखना है? मैं बोला एक काम कर, दो दो मिनट के लिए मुझे किताब दे दे, मैं चेक कर लूँ किस सब्जेक्ट पर मैंने किताब लिखी है। आज ये प्रश्न आया तो मैं आपको कहना चाहता हूँ। और मैंने वो किताब का पेज देखा, नंबर दो, नंबर पाँच, नंबर बाईस, नंबर बावन, और एक भी पेज मुझे जमा नहीं। जमा नहीं, that means हार्ट टच नहीं हुआ। और मुझे लगा कि मैंने ऐसा कैसे सर्जन कर दिया, जो सर्जन मुझे ही नहीं जमता वो सर्जन समाज के बीच में रख करके मैं क्या करूंगा, मुझे ही कुछ फीलिंग नहीं होता है। पहली बार दीपक भाई मैंने ऐसा देखा कि मेरे किसी भी पेज का कोई भी पन्ना मुझे जमा नहीं। सत्तर सेवेंटी फिफ्टी और वो प्रेस वाला मुझे बोला, महाराज साहब आप क्या सोचते क्या, दरवेश एक बात, मेरा सर्जन आज पहली बार मैं देख रहा हूं कि मुझे जमता नहीं, और एकदम लाइट हुई। यहाँ बैठने वालों को मैं चैलेंज करना चाहता हूं, एक बार आकर के मेरी हर किताब देख लेना। और अभी किताब का विमोचन हुआ, वो किताब जिन भाई के पास गई उनका भी फर्स्ट पेज आपको देखना देख लेना। आज मैं सीक्रेट बताना चाहता हूं। नंबर एक, किताब का नंबर पेज एक, जब मैं लिखता हूं भगवान पार्श्वनाथ को, gurudev भुवन भानु सीमा को, संघ को, गौतम स्वामी को, मां सरस्वती को, सभी को नमस्कार करके मैं किताब लिखता हूं। रिपीट, आप मेरी कोई भी किताब, ओरिजिनल किताब का फर्स्ट पेज देख लो, आपको ये दिखाई पड़ेगा भगवान पार्श्वनाथ, gurudev भुवन भानु सीमा, गच्छाधिपति जय को सीमा, देव सुंदर विजय महाराज और गौतम स्वामी, संघ, सरस्वती सब। अभी मैं आपको बताना चाहता हूं, धर्मेश को मैंने बताया, धर्मेश एक बार लाओ मेरा किताब मेरे पास लाओ, और ओरिजिनल किताब लाई। पहली बार मुझे क्लिक हुआ, ये एक भी पेज मुझे जमता क्यों नहीं है। और तब मैंने किताब का पहला पेज देखा, वहां मंगल करने का चुक गया था। ना पार्श्वनाथ भगवान का नाम, ना महावीर स्वामी का नाम, ना गणधर भगवान का नाम, ना gurudev भुवन भानु सूरी महाराज का नाम। और ये मैंने, आप ये बोलते हो महाराज साहब किताब बुद्धि से लिखते हो, पहली बार मैंने फील किया ये हृदय को चूक गया तो बुद्धि में कुछ जमा ही नहीं। हृदय को चूक गया पहले नंबर के पेज पे लिखने का, सौ पेज का कोई भी मैटर अच्छा नहीं रहा। और मैंने धर्मेश को इतना कहा, धर्मेश सौ पेज की किताब मेरे पास लाओ, और किताब के पेज के टुकड़े टुकड़े मैंने कर दिए। और धर्मेश ने मुझे कहा, gurudev सौ पेज की किताब लिखने में आपको शायद दो महीने लगे होंगे, आपने पिता के पेज के टुकड़े क्यों कर दिए? और तब मैंने धर्मेश को कहा, जिस किताब के पेज पर gurudev का आशीर्वाद नहीं लिखा है वो किताब समाज के बीच में कभी नहीं जाएगी। आप क्या मानते हो मैं बुद्धि से किताब लिखता हूं? यह प्रेम भक्ति और श्रद्धा से सर्जन होता है, कोई बुद्धि से नहीं होता है। आपको यह बात नहीं बैठेगी, क्योंकि जिंदगी भर बुद्धि से ही तुमने काम किया है और अभी भी तुम बुद्धि से ही काम कर रहे हो। जिस दिन बस आगे चलना चाहता हूं, मेरा प्रवचन जिस दिन आपकी खोपड़ी में नहीं बैठेगा उस दिन मैं भी पॉसिबल आप प्रवचन छोड़ देंगे।
सरल काम नहीं है। और जिंदगी भर तक आपकी बुद्धि को खुश करने का मैंने कोई ठेका नहीं लिया है, नेवर। आपकी बुद्धि को मैं तोड़ते ही रहूंगा, कभी ना कभी तोड़ूंगा। कुछ है तो मेरे पास जवाब। ये बाल के लोच खींचवाने का बुद्धि काम लगती है, नहीं, हमने बुद्धि नहीं लगाई। और gurudev ने कहा रत्न जिंदगी भर स्नान नहीं करना है। साइंस की बात बता दो, ये विरोध है साइंस, स्नान नहीं करना उनके खिलाफ है साइंस। हमने साइंस की कोई मानी नहीं, gurudev ने बोल दिया that's okay, चलो आगे। और ये तैयारी तुम्हारी होगी तब अध्यात्म जगत में तुम्हारा सही अर्थ में प्रवेश होगा। मंदिर में पुजारी भी जाता है, तुम भी जाते हो, कुत्ता भी घुस सकता है, मगर वो मंदिर में जाना वो धर्म नहीं है। धर्म हृदय में गाओ, फिर तुम मंदिर में जाओ। भगवान क्या तेरी मूर्ति का दर्शन करके। आज मैं बताऊं, मोरबी की एक बहन, बस जल्दी ओरिजिनल सब यहाँ, मोरबी की एक बहन, आपने मुझे बता दिया महाराज साहब क्रोध इतना भयंकर, इतना भयंकर, इतना भयंकर, बहुत प्रयास करने के बाद क्रोध मेरा टूटा नहीं और भगवान की मूर्ति पर मेरा भरोसा जबरदस्त। एक दिन महाराज साहब सोचा, बरास पूजा हो ना, बरास पूजा नहीं समझे, हाँ विलेपन। और महाराज साहब एक बार दिमाग में आ गया कि बरास इतना ठंडा है और दिमाग को ठंडा करना है, मेरे लिए कोई चारा नहीं। सब कुछ प्रयास करने के बाद मेरा क्रोध खत्म नहीं हुआ। अभी तीन जगत के नाथ की मूर्ति पर ये विलोपन करने की जब भी बोली लगे, मैं ही लूंगी, मैं ही लूंगी, और प्रभु से प्रार्थना करूंगी, भगवान बरात जितना ठंडा है मेरा दिमाग इतना ठंडा कर दे। यह बुद्धि थी कि श्रद्धा थी, मैं पूछना चाहता हूं। और महाराज साहब पंद्रह दिन के पहले वो बहन आ गई। कई बार बहन मुझे मिलने के लिए आई और आपने मुझे बताया महाराज साहब परमात्मा के मंदिर में सुबह जाती और बारात पूजा की बोली लगती, फिर दो सौ रुपया पांच सौ रुपया प्रश्न पैसे का नहीं था। मैं महाराज साहब मेरे क्रोध को खत्म करना चाहती हूँ और आप महाराज साहब विश्वास नहीं कर पाएंगे, पंद्रह दिन के बाद वही परिस्थिति में मेरा दिमाग गर्म हो जाता, उससे भी ज्यादा गलत परिस्थिति में दिमाग बिल्कुल ठंडा हो गया। महाराज साहब अभी क्रोध करना चाहती हूँ तो भी क्रोध मेरा नहीं होता है। भगवान की बरास पूजा का ये चमत्कार। तुम मानेंगे ये बुद्धि से? तुम ये मानेंगे कि भगवान को बरास लगाने से क्रोध खत्म हो जाए, यह तुम्हारी बुद्धि हाँ बोलेगी क्या? तुम यह बोलेंगे महाराज साहब ये चमत्कार की बात मेरे सामने मत करो, यही तो चमत्कार है। खैर आपको बैठे नहीं बैठे बादल हो। बहन का नाम बताऊं, ज्योति बहन, मोरबी के डॉक्टर है वो। आप कभी इनको मिल लेना, मैं एड्रेस देना चाहता हूं, एक बार मिल लेना कि ये चमत्कार हुआ आपके जीवन में। हर जगह तुम बुद्धि से बोलेंगे महाराज साहब पत्थर की मूर्ति क्या कर दी है, तुम्हारी श्रद्धा नहीं है इसलिए कुछ नहीं करती है।
ये मैंने दीक्षा ली वो बुद्धि से ली होगी कि श्रद्धा से ली होगी, आप ही बोलो। बस चलता हूं आगे भी। मेरे पर प्रेम नहीं, आज पूछूंगा बार बार। दीपक भाई बोलो। हाँ, एक छोटा सा कसौटी करूं, आप पक्का पक्का बोलते हो, थोड़ी बात करूं। नहीं नहीं, एक छोटी सी बात। आप मेरे आप मेरे पे वंदन करने के लिए आए, मे बी पॉसिबल वंदन करने के लिए आए, और आपकी जेब में पेन थी ऊपर, आपको देखे बिना मैं दो मिनट पेन पर देखते ही रहा। राजू भाई आपकी बुद्धि क्या बोलेगी? नहीं बोलो। अनुमान क्या करेंगे बोलो ना। नहीं नहीं, मैं दो मिनट तक देखते रहता हूं पेन को। हाँ हाँ, आपको इंटरेस्ट है, हाँ अच्छी लगी बराबर, दैट नहीं आपका ये डायग्नोसिस बराबर, तो अच्छी लगी। अच्छी लगने के बाद आप ये बोलेंगे नहीं, क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे आप आगे बोलो, क्या बोलेंगे प्रशांत भाई? हाँ हाँ, आप जेब में से पेन निकालेंगे और बोलेंगे gurudev लाभ दो, अपने आप से मैं धन्य मानूंगा। बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे? ओके, अभी आपके बंगले को देखने के लिए आया, हो गया पूरा। क्या है? हाँ, ये छोटी सी परीक्षा, अभी तो बड़ी तो बात दूर है। आप बोलो कि पेन gurudev आपने देखी और आपको पसंद आई, धन्य बन गया। बोलो कि बंगला और तिजोरी, हाँ बहुत काम है। तू ये मत बोलना काम नहीं है, काम बहुत है, तू नहीं देना चाहता है। चलो आगे, हो गई कसौटी। હરિનો માર્ગ છે સુરાનો નહીં, કાયરનું કામ જો ને પ્રથમ પહેલું મસ્તક મૂકી વળતી લેવું નામ જો। और कबीर की ये बात, कबीरा खड़ा बाजार में लिए लुकाटी हाथ। कबीर बाजार में खड़ा होकर के हाथ में लकड़ी लेकर के उसने ऐलान कर दिया, जो भी चलो भगवान को पाने के लिए सब चलो मेरे साथ। ऐलान, हजारों लोग घर से बाहर निकल गए और कबीर को बुझा, कबीर को कंडीशन है क्या? कबीरा खड़ा बाजार में लिए लुकाटी हाथ, एक बात मेरे साथ चलो, मैं भगवान से आपको मिलन करा दूंगा, मगर एक कंडीशन सुनो, जो घर जलावे अपना चलो हमारे साथ। अपने घर को जला देने की जिनकी तैयारी है, कौन सा घर? ये ईंट चूना का बना हुआ नहीं, अहंकार का घर, आसक्ति का घर, वह चलाने की तैयारी है, चलो मेरे साथ, आपको मैं भगवान का दर्शन करा सकता हूं। चलता हूं मैं आगे।
सब्जेक्ट रिलेटेड बात करना था, इसलिए क्या आपको यदि धर्म नहीं जमता है, इनका एक ही रीजन प्रीति, भक्ति और श्रद्धा, तीन में आप टूटे हुए हो। और तीनों में आप इसलिए टूटे हो, हर क्षेत्र में आपकी बुद्धि बीच में आकर के मामला बिगाड़ देती है। आपको यह बात बैठती है, आपको यह बात बैठती है। पहले मैं पूछना चाहता हूं, भगवान का दर्शन करने वाला एक आदमी पागल बन जाता है, दूसरे को कुछ नहीं होता है, क्योंकि वो बुद्धि से दर्शन करता है और वहां उसने बुद्धि एक बार जो रख करके हृदय से किया, वो जम गया। माने इस क्षेत्र में प्रवेश करने की पहली कंडीशन प्रीति, श्रद्धा, भक्ति और बुद्धि की एब्सेंस। ये भारी काम है और आप मानो इतना इजी नहीं है। यहां यहां दीक्षा लेने के बाद भी ये तीन को आगे करना और बुद्धि को नंबर दो पे रखना मामूली बात नहीं है। या गुरु के सामने भी बुद्धि उठा सकता है, gurudev आपने ये क्यों कहा, ये क्यों कहा, मेरे दिमाग में नहीं बैठता। वो साधु जीवन के कपड़े में भी निकल गया बाहर। कपड़ा कितना भी अच्छा था मगर रिजल्ट से वो भी तो दूर हो गया, क्योंकि यहां करके तेने तेरी बुद्धि का प्रयोग किया। आगे चलना चाहता हूं। ग्यारह कर्तव्य में पहले नंबर का कर्तव्य संघ पूजा, चतुर्वी श्री संघ, साधु साध्वी श्रावक और श्राविका उनकी पूजा। और यहां बैठने वाले को पूछना चाहता, सच बोलो, पूजा का अर्थ आप क्या समझते हो? पूजा माने परमात्मा की पूजा अलग, gurudev की अलग, श्रावक और श्राविका की पूजा अलग। संघ पूजा पहले नंबर मैं कहां में, मैं किसमें, संघ में, आप भी किसमें, संघ में। भगवान का भी जन्म हुआ किसमें, संघ में। माने परमात्मा से भी ज्यादा महत्वपूर्ण कोई चीज है तो संघ है। भगवान खुद देशना देने के पहले श्री संघ को परमात्मा खुद नमस्कार करते हैं। तीन प्रदक्षिणा देकर के नमो तित्तस्य के, के, के परमात्मा श्री संघ को नमस्कार करते हैं। ऐसे श्री संघ की पूजा। पूजा का एक अर्थ समझो, पूजा का अर्थ है अर्पण। This definition, अर्पण। અને અહીંયા બેઠેલા બધાને ગુજરાતી શબ્દ તમને મારે કેવો છે, ભગવાનની શ્રેષ્ઠ કોટીની ભક્તિ તમે કરો છો કે નહીં એની ખાતરી એક એ શબ્દમાં કહું.
વાલાને વાલાને વહાલથી વાલી વસ્તુ આપવી આ ભક્તિ. ફરી વાર તમને કહું, ન બેઠું હોય તો, વાલાને વાલથી વાલી વસ્તુ આપવી એનું નામ ભક્તિ. સાથ બોલો, इसमें तुम पास नहीं बोलो, सरल एक मामूली डेफिनेशन, कोई लंबी चौड़ी शास्त्रीय बात मैंने नहीं की है। વાલાને વાલથી વાલી વસ્તુ આપી દેવી આનું નામ ભક્તિ। बोलो तीनों कंडीशन बराबर? क्या हुआ? बोलो बोलो, तीन में कहां चुकते हो? बोलो तीन में कहां चुकते हो? વાલાને વાલથી વાલી વસ્તુ, बस आज भक्ति। क्या है? शायद बोलो क्यों नहीं? कौन सी कंडीशन में तुम टूटते हो? વાલાને માને परमात्मा के gurudev ने छेने આપતા હોય ને, નંબર એક વાલી વસ્તુ, चलो ये पण माफ, आपको बहुत प्यारी चीज आप परमा gurudev को भगवान को नहीं दे सकते छोड़ो, मगर जो भी देते हो बड़े प्रेम से देते हो। वाल थी क्या? बहुत प्रेम से नहीं, अभी बैठा नहीं तुम्हारी, हर कसौटी में तुम फेल हो जाओ परीक्षण के दिन में। क्या बोलो प्रधान में वाल थी? हाँ क्या है? नहीं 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 साथ बोलो, यहां तुमने कोई चंदा इकट्ठा हुआ, तुमने लाख रुपया लिखा है और सामने वाला बोलता है तुम तीन लाख तुम्हारा चाहिए, और उसने आपको पूछे बिना तीन लाख लिख दिया, वाल थी क्या है? आपकी मर्यादा उनको पता है, मुझे नहीं पता है, यहां वाले को तो सबको पता है। नहीं समझे तुम? तुम्हारी औकात दान देने की कितनी है मुझे पता नहीं, बाकी तो बहुत लोगों को पता है।
नहीं, इसीलिए इनका भी मैं बोला,
अरे तुम किसका भी बोलो, मैं तो ये बोलता हूं वाल थी आपको बहु राजी थी ने। साथ बोलो, आज तक तुमने जहां भी दान दिया, एक छोटी सी बात फिर आगे चला, जहां भी तुमने दान दिया वहां हाथ जोड़ करके कहा कि बार बार मुझे याद करना। नहीं बोलो यार, क्या साथ बोलो, क्या बोलो, बोलो जल्दी बोलो। आपने जो भी एक लाख दस हजार पांच हजार पांच सौ सौ रुपया जहां भी दिया वहां बोला बार बार मुझे याद करना।
ऐसा बोला कि तकलीफ हो
क्या है, याद कर ही लेगा ना, तुम छटक न जाओ इसलिए वो याद करता है। नहीं नहीं, मैं ये कहना चाह रहा हूं, सच बोलो, हमको गोचरी बेराते वक्त नहीं बोलते हो, बार बार gurudev आना नहीं बोलते हो? हाँ कि ना? एक बार साधु गोचरी यहाँ बोलते हो gurudev बार बार यहाँ पधारना, तो मुझे बोलते हो तो सबको बोलने में दिक्कत क्या है? क्या हुआ प्रशांत भाई? ये बोलते gurudev आज किस मूड में हो, छोड़ो अभी तो रिमांड मत लो यार। मैं और आप गलत फहमी में नहीं न जाए इसलिए मैं ये ये क्लियर करता हूं। वाल थी वाला ने वाली वस्तु आप अनुनाम दान। चंदन वाला ने भगवान महावीर को अड़द के बाकुले दिए थे, वो द्रव्य इतना उत्तम नहीं था, मगर उसी टाइम उनके पास यही तो था, कुछ नहीं था। तीन दिन का उपवास करके बैठने वाली ये चंदन वाला, और भगवान महावीर को देखा तो उनके हाथ में कुछ नहीं था, ये द्रव्य ये बेल भी नहीं खाता, भगवान महावीर को दे दिया। मगर उसी टाइम उनके लिए सबसे टॉप आइटम वो थी, वो वाल थी। वाला ने वाल थी, वाली वस्तु, अब बात खत्म। भगवान महावीर की प्रथम नंबर की साध्वी बन चुकी, यह ताकत लेकर के बैठी थी। नंबर एक संघ पूजा, दो रुपये का संघ पूजन करो, मर्दानगी के साथ करो, मस्ट। संघ पूजा करना कंपलसरी है, आपकी इच्छा है कि नहीं वो प्रश्न नहीं, कुछ भी करो। अरे कुछ नहीं करो तो घर पे ला करके पानी का ग्लास पिलाओ। आप ये मत मानना कर्तव्य कर्तव्य, that means you have to do compulsory, not voluntary. Number एक संघ पूजा करने वाले ने क्या संघ पूजा की, वो पुराने जमाने की तुम बात देखो तो तुम्हें लगे कमाल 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 कर दिया। लाखों रुपए का सदवे करने की बात नहीं, मगर जो हृदय उनका था वो संघ पूजा के समय में मिरेकल। हर जगह तुम्हारी बुद्धि, एक बात बताओ, हर जगह हृदय तो आएगा ही आएगा। जहां भी तुम्हारा हृदय नहीं है तुम्हें लगेगा कि gurudev क्या बोलते, छोड़ो ना, कोई दूसरी बात करो, ये आपकी बुद्धि बोल सकती है। परमाधिराज पर्युषण के कर्तव्य बुद्धि के कर्तव्य नहीं है, हृदय के कर्तव्य है। या जो भी बात करता हूं मैं आपकी बुद्धि की कोई बात में करना, वही बुद्धि तुमने भ्रष्ट किया है। आपके बाप के सामने, आपकी मां के सामने, भगवान के सामने, गुरु के सामने यदि किसने बोलने के लिए मजबूर किया है, वो आपकी बुद्धि आपके हृदय ने कभी नहीं किया।
माँ बाप के सामने बोलने का पाप कौन करता है? हृदय नहीं करता है, बुद्धि करती है। जिस बुद्धि पे तुम्हारा इतना ज्यादा भरोसा है, बुद्धि ने तो संबंध को खत्म कर दिया। वो बुद्धि यहां प्रयोग मत करना प्लीज। संघ पूजा। बंबई का एक भाई, मैं सांताक्रूज में था, एक करोड़ की गाड़ी में वो आया और, और कपड़े का ताका लेके आया गोचरी, अरे चातुर्मास के पहले उपदी बेराने के लिए। एक करोड़ की गाड़ी में नीचे उतर करके कपड़े का ताका यहां रखा, कंधे पे वो लेके आया। महाराज साहब कुछ लाभ दो, सब बेर लिया है। महाराज साहब एक छोटी सी मुपत्ति का भी लाभ दो, मुपत्ति ये इनके बिना हंड्रेड परसेंट महाराज साहब नहीं जाने वाला हूं। आंख में आंसू देखे, एक मुपत्ति के कपड़े के लिए इतना रोना, वो बुद्धि का कोई काम नहीं था, वो हृदय का काम था। महाराज साहब लाभ दो ही दो, लाभ दो ही दो, लाभ दो ही दो, लाभ दिया। और देने के बाद इनको पूछा कि मुपत्ति के टुकड़े के पीछे इतना पागलपन तुम्हारा क्यों? महाराज साहब मैं मैथमेटिक्स का आदमी नहीं हूं, मगर बारह साल के पहले आज महाराज साहब करोड़ की गाड़ी में आए, वो टाइम महाराज साहब फेरी करता था, फेरी पूरे बंबई में महाराज साहब गली गली पे कंधे पर ये कपड़े का ताके लेकर के मैं घूमता था महाराज साहब ऑर्डर लेने के लिए। मगर मां ने कहा था, बेटा संघ पूजा का कर्तव्य कभी मत चुकना, मुनि भगवान को कुछ चाहिए नहीं चाहिए, एक मुपत्ति का टुकड़ा भी चाहे कैसे भी स्थिति हो मेरा के ही रहना। बारह साल के पहले gurudev एक नशा था। आजमा रोड श्री संघ में मैंने प्रवचन किया था, वो प्रवचन के बाद आज फिर करना चाहता हूं एग्जाम्पल की बात। बोरडी में मेरा चातुर्मास था। एक लड़का शाम को गोचरी की विनती करने के लिए आप पद्म सुंदर को, महाराज साहब मेरे वहां गोचरी आओ। और पद्म सुंदर ने बोला कि तेरा घर किस गली में? उसने बोला इस गली में। और पद्म सुंदर बोला मुझे इस गली में जाना है, तेरे घर पे नहीं आता हूं। महाराज साहब आना ही पड़ेगा। छह साल का सात साल का करीबन लड़का, महाराज साहब आना पड़ेगा। और पद्म सुंदर बोला मुझे नहीं आना है, मुझे इस गली में जाना नहीं आना है। आपको मालूम हमारे पात्रे ने पात्रा तरफ नहीं चितनो, अरे चोर थी हाथी के छो अने पात्रा पड़ी गया। मैं अपनी जगह पे बैठे बैठे देख रहा था।
गिर गया, लकड़े का पात्रा था, टूटी भी गया। और मैंने उनको नजदीक बुला के, अभी छोटा लड़का, मैंने उनको बोले विनंती करना मगर ये खींचना नहीं है, टूट गया। महाराज साहब आपके साधु को बोलो आ जाए, मैं तो रोज तोड़ूंगा। अरे प्रशांत भाई अभी वो छोटे लड़के पर गर्म होकर के भी क्या करूं। महाराज साहब मुझे बोलते आपके साधु को बोलो आ जाए, बात खत्म हो जाए। और एक लड़का बाजू में था, बोला इनकी मम्मी कौन है, कल आ जाए, चालीस घर का गांव, दो सौ पंद्रह लोगों की बस्ती सब होकर के, ओनली फोर्टी, चालीस घर। और उसको बोला मैंने कोई दूसरी इनकी माँ आ जाए तो बता देना, मैं उनको बताऊँ आपके बेटे को ऐसा आग्रह कराओ मत। और दूसरे दिन माँ आई, मैंने कहा कल आपका बेटा शाम को आपने ही भेजा था। हाँ महाराज साहब मैंने ही भेजा। वो इतना आग्रह किया वहां तक ठीक है, मगर पात्रा तोड़ दिया। आप आपके बेटे को समझाओ। माँ ने बोला आप आपके मुनि को समझाओ। अरे और अभी तो कुछ होता है, आप बेटे को बोलो वहां तक ठीक है, मगर माँ ने भी बोल दिया महाराज साहब मेरा मेरा बेटा रोज तोड़ेगा पात्रा रोज। मैं बोला तुम माँ हो करके श्राविका हो करके ऐसे ही ऐसा ऐसा जवाब तुम्हारी ओर से मेरी उम्मीद नहीं थी। जैसे ही मेरे का आंख में आंसू थे, महाराज साहब चालीस घर के गांव में आप जैसे मुनि भगवान का चातुर्मास महाराज साहब मिरेकल है। लाखों जन्म के पुण्य किए होंगे तब चालीस घर के गांव में gurudev आप चातुर्मास। और आपके चातुर्मास के पहले gurudev परिवार की मीटिंग हुई थी। इस मैंने छोटे बच्चे को कहा था, दोस्त अपने घर में ये नहीं आ सकता, अपने गांव में पॉसिबल ही नहीं है, मगर आने वाले gurudev बेटा रोज गोचरी के लिए विनती करने के लिए जाना, रोज तीन टाइम जाना बेटा, तीन टाइम। सारी दुनिया अपने घर में पगड़िया करेंगी मगर gurudev का पगड़िया चमत्कार पैदा कर देगा अपने घर में। और महाराज साहब मेरे बेटे को मैंने इतना ही कहा था, छोटा बेटा सुपात्र दान का क्या लाभ हो सकता उनको पता नहीं था, मगर मैंने उनको इतना ही कहा था कि गोचरी बेराने के लिए विनती करने के लिए जाएगा दस रुपया और लाएगा तो पचास रुपया, आपका पात्रा टूटेगा मगर वो पचास नहीं छोड़ेगा। साथ बोलो मैं आकोटा में इतनी बहन कितनी है मैं पूछना चाहता हूं, या कितनी मां ऐसी की जिसने अपने बेटे को यह कहा होगा। मैंने वो आंसू देखे थे वो मां के, मजबूर कर देते कई लोग साधु साध्वी को घर में आने के लिए मजबूर कर देते हैं।
संघ पूजा का पहले नंबर का कर्तव्य हृदय के भाव से करना, एक रुपए का करो, मत लगाओ तुम्हारी बुद्धि। फिर से मैं कहना चाहता हूं, बुद्धि जितनी कम इतना रिजल्ट ज्यादा। आज जितनी बुद्धि ज्यादा उतना रिजल्ट कम, या तो बिना रिजल्ट तुम्हारा जीवन चलेगा। संघ पूजा साधर्मिक भक्ति कल का कर्तव्य दोबारा। आपने ट्रक पे देखा होगा ना, बोर्ड आते ट्रक के पीछे बढ़ाए, यहां बैठने मैंने क्या एक आध बोलेंगे क्या है, बुरी नजर वाले। देखो अभी ये तो कोई भी कोटेशन आपको बोल सकते थे, मगर आपने यही कोटेशन पसंद किया, बुरी नजर वाले तेरा मुंह काला। और मुझे पूछते तो मैं बोलता कि देखो मगर प्यार से। सर बोलो ये तुम ये नहीं पढ़ते हो तुम, आप ये पढ़ते हो बुरी नजर वाले तेरा मुंह काला, उसमें गाली है, मगर ये बोलो ना देखो मगर प्यार से। क्या हुआ? क्या है? सबका मालिक कौन? मैं। मैं तुम बोलो ना ये मैं ही अकेला मालिक ऊपर है रोड का। क्या है? ભગવાન સૌનું ભલું કરે ને પેલા મારું કરે એમ બોલો પાછા। हर जगह हृदय की बात, माने ये ग्यारह कर्तव्य हृदय रिलेटेड है। आप ये बोलेंगे माना इससे क्या होगा क्या होगा, तुम सोचो ही मत, एक बार करके दिखाओ। महत्वपूर्ण प्रश्न पूछो एक। राजा ने बाप को पूछा कि भगवान कहां है, कैसे मिलते हैं और क्या करते हैं। तीन प्रश्न। नंबर एक, God is where, how we can be God and what does God. आपके पास कोई जवाब है पढ़े लिखे? जय जवाब, भगवान कहां रहता है? क्या बोलते हो? हृदय में। तुम मानते हो? और हृदय में भगवान लेकर के पिक्चर देखने के लिए जा पाएंगे? ये क्या तुम तो कम टोक करते हो यार। भगवान हृदय में, सच बोलो, मेरे मुझे लेकर के पिक्चर में जाएंगे कभी?
मुझे मालूम नहीं, मगर कई लोगों की दुकान में एक व्यवस्था है, भगवान का फोटो होता है मगर दुकान खोलने के बाद एक पर्दा लगा देते हैं। नहीं देखा होगा? नहीं देखा? क्यों? सच बोलो, भगवान को पर्दा क्यों? क्या है? भगवान देख नहीं ले, तुम्हारा पर्दा फाड़ के निकल जाए ऐसे भगवान है क्या नहीं देख ले। और यही लड़के ने अपने बाप को कहा, राजा, बाप तो डर गया कि, और बेटे ने बोला पप्पा मुझे ले जाओ, मैं जवाब दे दूंगा, दो ही मिनट का काम है। गया, अपने साथ शक्कर वाला दूध लेके लड़का गया था। और राजा ने प्रश्न पूछा, भगवान कहाँ रहते हो? उसने पूछा, राजन एक बार बताओ, आप दूध चख लो। एक छोटा सा ग्लास दूध का राजा को पिला दिया। फिर पूछा, शक्कर दिखाई पड़ती है क्या? नहीं है। तो क्या है, कैसे पता चला? दिखाई नहीं पड़ती है फिर भी है, अनुभव से पता चला। आप ये पूछते कि भगवान कहाँ रहते, जैसे दूध में शक्कर रहती है ऐसे ही भगवान हमें रहता है, वो दिखाई पड़ता नहीं है, अनुभव से पता लगता है। नंबर एक। नंबर दो, दही दिखाई दिया और यही दही दिखाने के बाद राजा को बोले, राजा ने इसमें मक्खन दिखाई पड़ता है? तो कि नहीं है, है। क्यों नहीं दिखाई पड़ता है? मंथन करना पड़ता है। और यही लड़के ने कहा, जब तक अपने आत्मा को मंथन करेंगे तब हंड्रेड परसेंट भगवान हम बन सकते हैं। और भगवान क्या करता है, वो ले गया लड़का सागर के तट पर राजा को, और एक ही राजा को दिखा के राजन देख लो सागर क्या करता है मालूम है, जैसे ही नदी सागर में आती है उसी टाइम नदी को वो सागर बना देती है। भगवान क्या करता है, हम जैसे ही भगवान के नजदीक जाते भगवान हम सबको परमात्मा बना देते हैं। नंबर एक संघ पूजा, नंबर दो साधर्मिक भक्ति, नंबर तीन यात्रा त्रिक, रथ यात्रा, तीर्थ यात्रा और अष्टानिका यात्रा। चारों चार प्रकार की यात्रा का अर्थ है, या माने जो, त्रा माने त्रायते, जो मुझे बचाती है उनका नाम है यात्रा। पेमेंट लेने के लिए जाओ तब यात्रा बोला नहीं जाता है। यात्रा में, प्रवास में, भ्रमण में, तीनों में घर से बाहर तो निकल जाते हो तुम। ऊटी में गए तब यात्रा नहीं, भ्रमण। पेमेंट लेने के लिए गए तब भ्रमण नहीं, प्रवास। परमात्मा को मिलने के लिए तब भ्रमण भी नहीं, प्रवास भी नहीं, मगर यात्रा।
घर से बाहर निकलने की तीन कैटेगरी, भ्रमण, प्रवास और यात्रा। ये तीसरे नंबर का कर्तव्य यात्रा त्रिक, और चौथे नंबर का कर्तव्य स्नात्र पूजा। बढ़ा दो स्नात्र, स्नात्र बढ़ा दो, मालूम ही नहीं होगा स्नात्र क्या है। महाराजा कुमार पाल एक हज़ार आठ सौ करोड़पति के साथ रोज स्नात्र बढ़ाता था। कितने? फिर से बोलो, फिगर तो बोलो यार। एक हज़ार आठ सौ करोड़पति, बाकी सब अलग। मैंने बंबई में एक बार प्रवचन में कहा, एक आदमी ने मुझे पूछा था, महाराज साहब सब बिजी नहीं थे क्या? बिजी। उनका ये कहना था, हमारा अठारह सौ करोड़पति को काम ही नहीं था कि स्नात्र में जाते थे। बोलो काम। सच बोलो, एक छोटा सा प्रश्न का जवाब फिर आगे। धर्म कब करना, टाइम मिले तब की टाइम निकालने के बाद। आपकी मानसिकता है कि धर्म कब करना, हर काम समाप्त होने के बाद टाइम मिले तब, या सबसे पहले काम करके बाकी सबसे पहले धर्म करके हर काम करना। आपकी बात क्या है? हर काम करके धर्म करना कि धर्म करने के बाद हर काम करना? बोलो, हर काम करने के बाद धर्म करना कि धर्म करने के बाद हर काम करना? नंबर एक धर्म क्या है? कोई विरोध नहीं, एडजस्ट में काम है ना बोलता हूं, बाकी सब पीछे। अभी तक वो कसौटी नहीं आई, इसलिए तुम सब बोलते हो मजे से। हर धर्म का और संसार का दोनों का काम एक ही समय पे आ गया, तब पता चलेगा कि टॉप प्रायोरिटी किसको दे रहे हो। अठारह सौ करोड़पति के साथ स्नात्र महोत्सव रोज। आप एक काम कर, बारह महीने में एक स्नात्र भी ऐसा टॉप क्लास का। एक मुझे जवाब चाहिए, आपकी गाड़ी को, बंगले को, फर्नीचर को देख करके लोगों की आंखों में एक भाव आ जाता है, कमाल। ऐसा कौन सा धर्म आपका है कि जिनको लेकर के लोगों की आंख में आ जाता है कमाल? इतना बताओ।
नहीं समझे तो रिपीट करना चाहता हूं। आपकी गाड़ियां, बंगले, मोटर, फर्नीचर, कपड़े, मोबाइल सब देख करके किसी को भी लगता है कमाल। एक धर्म आपका ऐसा दिखाओ कि जिनको लेकर के लोगों को लगता है कमाल। एक धर्म बताओ। चलो इतनी बड़ी सभा में एक बार तो बताओ कि महाराज साहब ये धर्म मेरा सामने वाला पागल बन जाता है। हिम्मत भाई क्या नहीं बताओ क्या है? सामने वाले को देख करके लगा कि यार कमाल कर दिया तूने, कमाल, क्या प्रसंग जमाया तूने। ऐसा धर्म आपके जीवन में, ऐसी आइटम आपके जीवन में कौन सी? क्या क्या बोलो, आवाज नहीं पहुंची।
कुछ नहीं है,
नहीं सच बोलो, क्यों नहीं?
किसी के पास नहीं है।
नहीं मगर क्यों नहीं जाना जाना? आपकी माला माला गिनने की, आपका बेट का कटासना, आपका चरौड़ा, आपकी पूजा की जोड़, एक चीज सामने वाले को आपके घर में देखने के लिए आने का मनो यार कमाल लेकर के बैठा है मंदिर, मिराकल। आप बोलते नहीं ज्यादा प्यारे gurudev आपसे। प्रशांत भाई नहीं, कुछ नहीं, एनी रीजन? आज एक काम करना, आप जो प्रतिक्रमण करेंगे ना, करते हैं कि करेंगे क्या है? पंकज एक काम कर, कल सबको यहां तेरा कटासना दिखाना। तुम्हारे पूजा के वस्त्र टॉप की, तुम्हारे बाहर घूमने के वस्त्र टॉप, इतना बताओ। आपके बाहर घूमने के वस्त्र टॉप की पूजा में, मंदिर में जाते हो पूजा करने के लिए वो कपड़े टॉप। बोलो, जानना चाहता हूं आपसे। हाँ बोलो ना बोलो जल्दी। क्या क्या पंकज बोल जवाब आप नहीं माने, बस वही ना।
आपका ये परमात्मा के मंदिर में काम आने वाला कलश, वो दर्पण, वो पूजा की पेटी, वो माला, वो कपड़े, और दुनिया को देखने का मनो यार कमाल लेकर के बैठा है। प्रदर्शन के लिए मैं नहीं कहना चाहता हूं, सारे संसार के लिए लाखों करोड़ रुपए तुम्हारे पास है, भगवान की भक्ति करने के लिए तुम्हें कृपणता आ जाती है या तुम्हारी बुद्धि डिस्टर्ब करती है। भगवान को क्या जरूरी है, यही तुम बोलते हो। प्रशांत भाई, रिजल्ट कुछ नहीं दिखाई पड़ता है क्या? क्या આશા આશા અમર છે એટલે રોજ પ્રતિ રોજ પ્રવચન કરું તમારી સામે। यह बोलते हैं महाराज साहब आशा अमर है, मैं क्या नाम बोलता हूं, रोज करता हूं। પણ હવે તમારી મુશ્કેલી એ છે કે ભૂલ થાય એટલે રબર ઘસો, પણ રબર પૂરું થઈ ગયું ને ભૂલ હજી ચાલુ છે, પછી શું કરશો? હર પેન્સિલ કે બીજે બરાબર છે ને? क्या है કેટલા રબર? अभी तू बोलता है तो आज थोड़ी हल्केपन से बात करूं। एक आदमी डॉक्टर के पास गया, मेहता डॉक्टर के पास, डॉक्टर साहब जल्दी घर पे आओ, क्या हुआ? माँ को अटैक आया, रात को दो बजे का समय, गाड़ी नहीं थी, बाइक नहीं, स्कूटर नहीं, कुछ नहीं। घर कितना दूर है? एक किलोमीटर। और डॉक्टर ने बैग उठाई, रास्ते में पूछा माँ की उम्र कितनी? One not two. Attack पहली बार आया? नहीं आया था, on the age of sixty. फिर वो टाइम डॉक्टर कौन था? डॉक्टर शाह। कहाँ गए? ऊपर। डॉक्टर का थोड़ा हिलने लगा। फिर दूसरा अटैक आया ना सेवेंटी फाइव, वो टाइम डॉक्टर मेहता, वो नहीं, अभी पूछा डॉक्टर ने ये कौन, ये कितने नंबर का अटैक है? चौथे नंबर का। माने तीसरा भी आया? हाँ आया ना। कब? Ninety seven. वो डॉक्टर ठक्कर, तो उनको बुलाना था, वो गए तो उन्होंने बोला मैं भी घर पे जाता हूं अभी। पंकज कितने साधु भगवान आए, सब गए, तू यही बैठा है अभी।
बैग लेके मैं भी निकल जाऊं अभी। कितने मुनि भगवान को हमने सुना, मगर वहां ही वहां बैठे सेठ बुद्धि। आपकी एक पूजा की जोड़, आपके एक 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 देरासर की सामग्री देखने के लिए मन हो जाए कि क्या कमाल लेकर के बैठे हैं। मातुंगा वाले दिलेश भाई के भाई कुमार भाई का मंदिर एक बार देख लेना वहां जाकर के। आठ महीने में करीबन बंबे के पच्चीस हजार पचास हजार लोग दर्शन करने के लिए आते हैं। हम्म लाख लोग, शायद लाख। ये कितनी भी बारिश, चार चार किलोमीटर लंबी लाइन, आठ दिवस पर्युषण के।